नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Fluidized Catalytic Cracking Unit के बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसके पहले भी मैंने पेट्रोलियम रिफाइनरीज के ऊपर एक वीडियो लेक्चर सीरीज़ बनाया था जिसमें छः सात वीडियोज़ हैं। उसमें मैंने बेसिक ओवरव्यू ऑफ रिफाइनरी दिया था और उसमें ऑलमोस्ट सारे यूनिट के बारे में एक मतलब बेसिक अंडरस्टैंडिंग दिया था। तो उस वीडियोज़ में फीड और प्रोडक्ट्स के बारे में और थोड़ा बहुत Fluidized Catalytic Cracking Unit के बारे में भी बातचीत किया था। तो इस वीडियो को देखने के पहले अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है Fluidized Catalytic Cracking Unit का, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए ताकि उसका फीड क्या है, प्रोडक्ट क्या है, एक बेसिक आपको जानकारी रहे। इस वीडियो में हम लोग इस, इस पूरे प्रोसेस का डिटेल प्रोसेस डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करेंगे, ओवरऑल यूनिट के बारे में थोड़ा एक, समझेंगे। ऑब्वियसली इतना भी डिटेल में नहीं कि हम कि बहुत ही बड़ा लंबा लेक्चर सीरीज बन जाए। आ, कोशिश करेंगे कि मतलब कोई भी अगर ट्रेनिंग लेवल पे जितना आपको नॉलेज की ज़रूरत है और या फिर इंजीनियरिंग लेवल पे उतना इस वीडियो से आपको हो जाए। तो जो पहले वाला जो वीडियो है वो आप ज़रूर देख लीजिए और उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अभी देखिए ये जो प्रोसेस है ना पूरा Fluidized Catalytic Cracking Unit, इसको हम पूरा स्टार्टिंग से समझते हैं। इसका जो FCC unit होता है ना, उसका जो फीड होता है वो फीड जो होता है वो बेसिकली होता है vacuum gas oil, unconverted oil. इसके अलावा अगर fluidized catalytic unit rancid fluidized catalytic cracking unit है तब उसमें वीआर भी फीड में होता है। इसके अलावा डीएसफॉल्टेड ऑयल भी हो सकता है और भी बहुत कुछ हो सकता है। ये सभी क्या है इसके बारे में आपको जब प्रोसेस डिस्क्रिप्शन, वो जो पहले वाला लेक्चर सीरीज है अगर आप देखेंगे तो आपको पता ही होगा। अब ये इस यूनिट में कैसे प्रोसेस हो रहा है इसके बारे में बात कर रहे हैं। देखिए जो भी फीड होता है ना वो O M, O M N S से आ, पहले जो आता है वो सर्ज ड्रम में आता है, ठीक है। फ्लूइडाइज्ड कैटालिटिक यूनिट कोई सा भी यूनिट में मोस्टली जो फीड होता है ना वो सर्ज ड्रम में आता है। ऐसा क्यों? सर्ज ड्रम का क्या ज़रूरत है? सर्ज ड्रम का जो ज़रूरत इसलिए है कि कोई भी यूनिट है उसमें सर्ज ड्रम एक तरह से एक रेजिडेंस टाइम प्रोवाइड करता है। तो जो पंप्स है, जो मान लीजिए ये जो हमारा फीड पंप है सर्ज ड्रम से जो फीड ले रहा है, अगर सर्ज ड्रम नहीं होता डायरेक्टली जो है वो ओ एम एन एस से हमारा फीड डायरेक्टली फीड पंप में आता है, तो उसमें क्या होता है कि फीड उधर कोई भी डिस्टर्बेंस हुआ उधर ओ एम एन एस से फीड आने में तो ये पंप भी डिस्टर्ब हो जाएगा और ये मेरा पूरा यूनिट डिस्टर्ब हो जाता हो जाएगा। एक एक तो प्रॉब्लम ये हुआ। दूसरा, अगर फीड के साथ, जैसे ये जो फीड आ रहा है ना ओमरस के साथ, अगर उसके साथ कुछ वाटर आ गया या कुछ गैस कैरी ओवर होके आ गया, तो वो वाटर को यहाँ पे एक्युमुलेट होने के एक बूट है जहाँ से वाटर एक्युमुलेट हो जाएगा और वो बूट हम लोग ड्रेन कर लेंगे। तो ड्रेन करने से क्या होगा कि हमारा पंप में वाटर नहीं जाएगा और वाटर नहीं जाने से ये यूनिट डिस्टर्ब नहीं होगा। कोई भी यूनिट में अगर फीड ऑयल के साथ अगर वाटर आ जाता है तो पूरा यूनिट डिस्टर्ब हो जाता है। सडनली रिएक्टर प्रेशर का बढ़ जाता है, फर्नेस का आउटलेट प्रेशर इतना बढ़ जाता है कि फीड बहुत कम हो जाता है और इस तरह से यूनिट ट्रिप भी हो सकता है। तो ये प्रॉब्लम हो सकता है।
ठीक है। तीसरा ये है कि सर्ज ड्रम में एक रेजिडेंस टाइम होने से अगर कोई इमरजेंसी हुआ तो आपको शट डाउन करने के लिए एक सेफ टाइम भी मिल जाता है। तो ये तीनों ही प्रोसेस की वजह से कि एक तो यह है कि इसको स्टेडी फ्लो मिल जाता है पंप को, दूसरा ये कि वाटर और ये सब आप हटा सकते हैं, गैस भी हटा सकते हैं, और तीसरा ये है कि आप एक शटडाउन का भी आपको एक रेजिडेंस टाइम मिल जाता है। तो ये तीनों वजह से सर्ज ड्रम मिलता है। अब जो सर्ज ड्रम होता है वो जनरली और सारे यूनिट में जो ना सर्ज ड्रम का प्रेशर जो कंट्रोल किया जाता है वो या तो फ्यूल गैस से किया जाता है या नाइट्रोजन से। मतलब क्या है कि अगर सर्ज ड्रम का प्रेशर कम हुआ तो उसमें फ्यूल गैस कंट्रोल वाल्व होता है, फ्यूल गैस जो है वो इंटर हो जाएगा, और प्रेशर अगर बढ़ गया तो फ्लेयर से कनेक्टेड रहता है, तो कंट्रोल वाल्व खुल गया और यहाँ फ्लेयर साइड में चला गया। तो इस तरह से रहता है, फ्यूल गैस या नाइट्रोजन रहता है। अब FCC में क्या है, FCC में जो ये सर्ज ड्रम का प्रेशर जो कंट्रोल होता है ना, वो फ्यूल गैस नाइट्रोजन या फ्लेयर से ना होकर के डायरेक्टली मेन फ्रैक्शनेटर कॉलम से जुड़ा रहता है। क्योंकि जनरली सर्ज ड्रम का प्रेशर ना मोस्ट ऑफ द यूनिट में एक से दो के जी हम लोग मेंटेन करते हैं। अब एक से दो के जी मेंटेन करते हैं और यहाँ पे FCC का जो मेन फ्रैक्शनेटर कॉलम है उस कॉलम का भी प्रेशर उसी रेंज में रहता है। तो उसी रेंज में रहता है, तो अगर डायरेक्टली मेन कॉलम से जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, जैसे ही उस कॉलम का सर्ज ड्रम का प्रेशर घटेगा, कॉलम से बैक होकर के गैस इधर आ जाएगा और यहाँ का प्रेशर मेंटेन हो जाएगा। यहाँ का अगर प्रेशर बढ़ा तो इधर से गैस कॉलम में चला गया। तो इस तरह से आपको ना लॉसेज नहीं होगा, आपको ना ही फ्यूल गैस का खर्चा आएगा, नाइट्रोजन खर्चा आएगा और ना ही आपको फ्लेयरिंग करना पड़ेगा। तो ये बढ़िया कंसेप्ट है, डायरेक्टली मेन फ्रैक्शनेटर कॉलम से ही जोड़ दो तो ऐसे ही रहता है। अब जो ये सर्ज ड्रम से जो ना फीड है, ये फीड पंप चला, फीड पंप से ना ये प्री हीट एक्सचेंजर ट्रेन में जाता है। देखिए कोई सा भी यूनिट होता है ना रिफाइनरी में, वो पहले जो भी सर्ज ड्रम से फीड लेता है उसको गर्म करना पड़ता है, क्योंकि जो रिएक्शंस होते हैं, इवन रिएक्शन के डिस्टिलेशन कॉलम भी है डायरेक्टली, अगर क्रूड डिस्टिलेशन यूनिट या वैक्यूम डिस्टिलेशन यूनिट है उसमें भी सभी में जो डिस्टिलेशन ऑपरेशन है या रिएक्शन है वो हाई टेम्परेचर में होता है, उसके लिए एनर्जी का रिक्वायरमेंट होता है। एनर्जी रिक्वायरमेंट का मतलब फीड को गर्म करना पड़ता है। अब जैसे मान लो फीड अगर अस्सी नब्बे डिग्री सेल्सियस पे है तो उसको हम लोग को दो ढाई सौ तीन सौ डिग्री सेल्सियस तक भी ले जाना पड़ता है मोस्टली का। अगर वैक्यूम डिस्टिलेशन या क्रूड डिस्टिलेशन यूनिट है तो वो 400 तक भी ले जाना पड़ता है। तो उसके लिए क्या है, अब डायरेक्टली अगर फीड को गर्म करोगे फर्नेस में तो एक तरह से बहुत बड़ा आपका यूटिलिटी कॉस्ट लग जाएगा। दूसरा एक, एक तो ये रिक्वायरमेंट है, दूसरा ये कि जो भी प्रोडक्ट बनता है ना किसी भी यूनिट से, तो उसको ठंडा करने का भी रिक्वायरमेंट है। उसको ठंडा करके फिर हम लोग स्टोरेज टैंक में भेजते हैं, तो उसको ठंडा करना है और इसको फीड को गर्म करना है, तो क्या करें कि दोनों के बीच में हीट एक्सचेंज करा दो। तो इसीलिए प्री हीट का एक एक्सचेंजर ट्रेन होता है और उस पूरा एक्सचेंजर ट्रेन में बहुत सारे जो स्ट्रीम्स होते हैं उससे फीड को गर्म किया जाता है। तो अब फीड को गर्म करने के लिए क्या होगा, जो भी प्रोडक्ट स्ट्रीम है उसका जो पहले लाइटर प्रोडक्ट है उससे गर्म कर लो, क्योंकि लाइटर प्रोडक्ट का टेम्परेचर कम रहेगा, फिर उससे हेवियर, उससे हेवियर, ऐसे करके जो सबसे हेवीएस्ट प्रोडक्ट है उससे ये उससे गर्म करो क्योंकि उसका टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होता है। तो इस तरह से एक प्रीहीट मिल जाता है। तो जैसे जनरली अगर FCC का देखा जाए तो उसका जो हेवी नेफ्थलीन ऑयल है, हेवी नेफ्था ऑयल है, उससे पहले प्रीहीट किया, फिर उसके बाद H C N heavy crack naphtha से किया, फिर उसके बाद एल सी ओ से कर दिया, एल सी ओ प्रोडक्ट से किया, और फिर उसके बाद L C O pump around से कर दिया। क्योंकि जनरली क्या होता है, कोई भी प्रोडक्ट होता है ना कोई भी कॉलम से, तो पहले वो अगर पंप अराउंड ले रहे हैं तो एल सी ओ का ड्रॉ टेम्परेचर डायरेक्टली मिलेगा, लेकिन अगर प्रोडक्ट होता है तो वो पहले कोई भी कॉलम से पहले स्ट्रिपर में जाता है और स्ट्रिपर में जाने के बाद वो जो प्रोडक्ट निकलता है उसका टेम्परेचर थोड़ा घट जाता है स्ट्रिपिंग एक्शन की वजह से। क्यों? स्ट्रिपर कॉलम कैसे काम करता है उसके लिए एक वीडियो मैंने बना रखा है, उसमें बता, बताया है मैंने कि कैसे स्ट्रिपर कॉलम में प्रोडक्ट का टेम्परेचर घट जाता है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो एलसीओ और एलसीओ पंप अराउंड में देखा जाएगा तो एलसीओ प्रोडक्ट का टेम्परेचर कम होगा, इसलिए पहले उससे गर्म करेंगे, फिर एलसीओ पंप अराउंड में, फिर उसी तरह एचसीओ पंप अराउंड, फिर उसका बॉटम प्रोडक्ट जो है वो स्लरी, स्लरी से प्रीहीट कर लेते हैं। अब देखिए, मैं ये इसलिए बोला था ना कि आप बेसिक वीडियो देख लीजिए, अगर आपने बिल्कुल कभी नहीं देखा है तो आपको समझ ही नहीं आएगा कि स्लरी क्या है, हेवी नेफ्था क्या है, ये सब। लेकिन अगर आप बेसिक वीडियो देख रखे हैं तो एटलीस्ट आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, तो आप इजीली ये समझ पाएंगे कि मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ। तो जनरली जो है ना, यहाँ पे इतना आते आते अगर सारे एक्सचेंजर्स अगर लाइन में हैं, यहाँ पे ऑब्वियसली अगर स्लरी से भी हमने कर दिया गर्म, तो ऐसे करते करते 200, 220 तक, दो सौ, एक सौ अस्सी तक इस तरह से प्रीहीट मिल जाता है। फिर उसके बाद हम लोग फर्नेस रहता है, किसी किसी रिफाइनरीज में, किसी किसी FCC unit में फर्नेस नहीं भी रहता है, वो प्रीहीट टेम्परेचर से ही काम हो जाता है। ऐसा भी होता है। क्यों? क्योंकि प्रीहीट से जो टेम्परेचर आता है ना 200 220, वो काफ़ी है राइजर के लिए जाने के लिए। हालांकि फिर उसका भी एक सर्कुलेशन बैलेंस होता है, उसके बारे में बात करेंगे, but most of the refinery में फर्नेस भी होता है। फर्नेस होने से आपका टेम्परेचर कंट्रोल ईजी है, जितना टेम्परेचर चाहिए उस हिसाब से फ्यूल गैस फायरिंग करो। तो जैसे मान लो कि यहाँ पे फर्नेस है, यहाँ पे फ्यूल गैस आपने दे रखा है, फ्यूल गैस का कंट्रोल वाल्व है, वो जो यहाँ का टेम्परेचर, आउटलेट का टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है, तो उसको आउटलेट टेम्परेचर, फर्नेस का आउटलेट टेम्परेचर को कॉइल आउटलेट टेम्परेचर बोलते हैं। तो कॉट, और कॉट जो होता है जनरली FCC का, वो काफ़ी हम लोग चेंज करते रहते हैं डिपेंडिंग ऑन रिक्वायरमेंट। वो कभी 220, कभी 250, कभी 300, 320 ऐसे भी रखते हैं। तो इस तरह से जो है ना डिपेंडिंग ऑन रिक्वायरमेंट, ये जो FCC का जो सर्कुलेशन है ना वो चेंज करने के लिए हम लोग कॉट चेंज कर देते हैं, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इस तरह से रहता है। अब ये जो है ना फ्रेश फीड जो है ना, ये जो आ रहा है वो ये इस, इस ये जो है ये राइजर है। अब देखिए Fluidized catalytic cracking unit है ना, तो Fluidized Catalytic Cracking Unit में जो रिएक्टर है उसको एक्चुअली थोड़ा नाम में कन्वेंशन अलग है। यहाँ पे जो रिएक्टर है उसको राइजर बोलते हैं, और जो, जो जिसको राइट रिएक्टर बोलते हैं उसमें एक्चुअली रिएक्शन ना होकर कैटलिस्ट का सेपरेशन होता है। तो कायदे से तो ये रिएक्टर है और ये राइजर है, लेकिन रिएक्शन होता है राइजर में और रिएक्टर में कैटलिस्ट सेपरेशन करने के लिए साइक्लोन्स और स्ट्रिपर होते हैं, उसके बारे में हम लोग अभी बात कर लेंगे। अब जो रिएक्शंस होता है ना जिस बेड में, उस बेड के बारे में पहले बात करने के लिए पूरा आरआर होता है, इसको Reactor-Regenerator सिस्टम बोलते हैं। FCC का हार्ट है यही, यहीं पे सारे रिएक्शन होते हैं। और उसके बाद आगे तो सिर्फ प्रोडक्ट सेपरेशन होता है, और प्रोडक्ट सेपरेशन मोर और लेस C D column, C D unit जैसा ही होता है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। बट पहले ये समझ लेते हैं इस राइजर के बारे में। तो देखिए ये जो यूनिट है ना, आप इस यूनिट का नाम समझिए, इस यूनिट का नाम है Fluidized Catalytic Cracking Unit, यानी क्रैकिंग हो रहा है कैटलिस्ट के प्रेजेंस में और रिएक्टर बेड कैसा है, फ्लूडाइज बेड है, ठीक है। तो इसलिए इस यूनिट का नाम रखा Fluidized Catalytic Cracking Unit. अब ये पूरा प्रोसेस समझने के लिए ना थोड़ा रिएक्टर को समझिए। और रिएक्टर अगर आपने कभी पढ़ा होगा कि अगर मान लीजिए एक सपोज कीजिए एक कैटलिस्ट का बेड है, मान लीजिए यहाँ पे कैटलिस्ट भरा हुआ है, कैटलिस्ट मतलब कैटलिस्ट पार्टिकल्स हैं और ये भरा हुआ है। तो फ्लूडाइजेशंस का एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझने के लिए एक बात समझिए कि अगर ये कैटलिस्ट भरा हुआ है ना, और अगर आप नीचे से अगर आप गैस पास करा रहे हैं या कोई भी लिक्विड पास करा रहे हैं, तो क्या होता है, इनिशियली जो गैस होता है ना वो बीच बीच के कैटलिस्ट के कैटलिस्ट के बीच में जो ये पोरोसिटी होता है ना, उस पोरोसिटी को पार करता है, ठीक है। और ये जो बेड है ना, इसको फिक्स बेड बोलते हैं। तो इस तरह के भी बेड होते हैं जहाँ पे रिएक्शन होता है, फिक्स बेड रिएक्टर। जब मोस्टली जो डिहाइड्रोसल्फराइज मतलब हाइड्रोडिसल्फराइजेशन यूनिट जितने होते हैं, जैसे D H D S, K H D S, इस तरह के रिएक्शन में फिक्स बेड रिएक्टर होते हैं, जहाँ कैटलिस्ट फिक्स है और उसके बीच के जो पोरोसिटी है वहाँ से आपका रिएक्टेंट पास होता है और वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। That is called fix bed. अब मान लो कि यहाँ पे जो नीचे से जो आपका गैस या लिक्विड है उसका वेलोसिटी अगर आप बढ़ा दोगे तो क्या होता है कि वेलोसिटी बढ़ने से हर एक कैटलिस्ट पार्टिकल के पार्टिकल के ऊपर ना ड्रैग फोर्स बढ़ता है। मैं मैंने बात भी किया था, आपको पता भी होगा, सी डी ड्रैग फोर्स क्या होता है, वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल होता है, डेंसिटी के प्रोपोर्शनल होता है, drag coefficient half rho V. तो ये जो है ना, जितना ज़्यादा आप वेलोसिटी बढ़ाओगे तो ड्रैग फोर्स आपका बढ़ता है। अब ये जो ड्रैग फोर्स बढ़ेगा ना तो क्या होगा कि एक तो ऊपर की तरफ ड्रैग फोर्स लग रहा है, नीचे की तरफ इसका वेट है, तो ड्रैग फोर्स बढ़ने से एक टाइम ऐसा आएगा कि आप वेलोसिटी जब इतना बढ़ बढ़ जाएगा कि वो ड्रैग फोर्स ना इसके वेट के इक्वल हो जाएगा। तो फिर क्या होगा, कैटलिस्ट पार्टिकल्स ना थोड़ा उस उसमें जो लिक्विड्स जो भी गैस है, गैस के फ्लो में थोड़ा उठ जाएंगे। तो इस वेलोसिटी को ना हम लोग मिनिमम फ्लूडाइजेशन वेलोसिटी बोलते हैं, और जो बेड है ये मिनिमम फ्लूडाइज बेड कहते हैं। अब मान लो फर्दर आप तो उसके बाद फर्दर आप और वेलोसिटी बढ़ाओगे ना तो क्या होता है, ये जो कैटलिस्ट पार्टिकल्स होते हैं ना एक दूसरे से जो कांटेक्ट में रहते हैं ना, वो कांटेक्ट में ना रह के अलग अलग हो जाते हैं। जैसे कैटलिस्ट पार्टिकल है, कैटलिस्ट पार्टिकल थोड़ा उठ गया ना, पूरा बेड ही उठ गया, बेड तो उठ गया लेकिन अभी भी बेड है, ऐसा नहीं कि कैटलिस्ट पार्टिकल बाहर ही हो गया। तो पहला स्टेज था मिनिमम फ्लूइडाइजेशन का। फर्दर आप वेलोसिटी बढ़ाओगे ना तो कैटलिस्ट पार्टिकल थोड़ा ऊपर उठ के रहेगा, ठीक है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा। और वेलोसिटी बढ़ाओगे ना तो बबल्स फॉर्म होने लगते हैं। मतलब क्या है, कुछ एरिया में तो कैटलिस्ट पार्टिकल बहुत ज़्यादा है और कुछ एरिया में कैटलिस्ट ही नहीं है, उसको बबल्स बोलते हैं। फिर कुछ एरिया में कैटलिस्ट है तो इसको बबलिंग बेड बोलते हैं, ठीक है। फिर वेलोसिटी बढ़ाओ और वेलोसिटी बढ़ाओ, तो ऐसे बढ़ाते बढ़ाते क्या होगा ना कि स्लग फ्लो हो जाता है। स्लग फ्लो मतलब पूरा का पूरा क्रॉस सेक्शनल एरिया में कहीं पे कैटलिस्ट ही नहीं है और कहीं पे पूरा कैटलिस्ट है, इस तरह स्लग फ्लो हो जाता है। फिर और वेलोसिटी बढ़ाओ तो टर्बुलेंट फ्लो हो जाता है, ये पूरा का पूरा मतलब और अनयूनिफॉर्म डिस्टर्बेंस हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है कैटलिस्ट का। और फिर वेलोसिटी ऐसे बढ़ाने पे क्या होता है ना कि पूरा का पूरा ये कैटलिस्ट पार्टिकल ही गैस के साथ मूव करने लगता है। और ये मूव करने के कारण कैटलिस्ट एक तरह से आप समझो कि गैस के साथ वो भी मूव करने लगता है। और ये जो जो होता है ना, इसको बोलते हैं टर, ये न्यूमेटिक न्यूमेटिक फ्लूडाइज्ड बेड, मतलब एक तरह से बोलो कि एयर के साथ वो मूव कर रहा है। तो वो जो मोड होता है ना वो काफ़ी हाई वेलोसिटी पे जब अचीव होता है तो उसके साथ आप कैटलिस्ट समझो कि पूरा मूव कर रहा है। तो एक तरह से आप समझो कि ये कैटलिस्ट पार्टिकल ना रख के एक फ्लूइड ही हो गया। जैसे कि लिक्विड जो है ना, नीचे से अगर आप मूव करा रहे हो नीचे से मूव की ऊपर की तरफ, तो वैसे ही लिक्विड की तरह बिहेव करने लगता है। इसलिए इसको फ्लूडाइज बेड बोलते हैं। फ्लूडाइज बेड इसलिए क्योंकि वो हालांकि गैस भी फ्लूइड भी फ्लूइड ही है, आ, लेकिन गैस तो फ्लूइड ही है, लेकिन ये जो कैटलिस्ट है, जो सॉलिड है, वो सॉलिड भी लिक्विड की तरह यानी फ्लूइड की तरह बिहेव करने लगता है। लिक्विड नहीं, सॉरी, फ्लूइड तो गैस और लिक्विड दोनों है, बट फ्लूइड की तरह बिहेव करने लगता है, इसलिए इसको फ्लूडाइज बेड बोलते हैं। आप समझिए। तो उसमें आप सारे इक्वेशन जो भी फ्लूइड में आपने पढ़ा है वो सारा इक्वेशन लगा सकते हो। P plus rho g H, height के साथ प्रेशर कैसे चेंज हो रहा है, बर्नौली इक्वेशन, सिमिलर तरह के इक्वेशन सारे वैलिड होंगे, क्योंकि वो कैटलिस्ट सब सॉलिड पार्टिकल जैसा नहीं बिहेव करके फ्लूइड की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। तो FCC का जो राइजर है ना उसमें इसी स्टेज में रहता है। नीचे से अगर नीचे से जो हमारा रिएक्टेंट वेपर होता है ना वो पूरा का पूरा जो है ना कैटलिस्ट को ऊपर की तरह इस तरह इतना हाई वेलोसिटी से रहता है कि पूरा की तरफ मूव करा देता है, लेके चला जाता है, लेके जाता है। फिर वो कैटलिस्ट जो है राइजर से रीजनरेटर में आता है, रीजनरेटर से फिर वापस कैटलिस्ट में, तो ऐसे सर्कुलेट होते रहता है। तो एनीवे ये तो फंडामेंटल था। अब ये पूरा प्रोसेस समझते हैं कि कैसे होता है। जो हमारा प्रीहीट फीड है, प्रीहीट फीड ना, ये देखिए ये हमारा प्रीहीट फीड है जिसको मैंने फ्रेश फीड से बोला लिखा है। ये फ्रेश फीड ना ये नोजल्स के थ्रू राइजर में घुसता है। अब नोजल्स क्या होता है, एक जो फीड है ना वो एक नोजल होता है। नोजल्स में एक साइड से तो एम्प्टी स्टीम देते हैं और एक एक साइड से फ्रेश फीड देते हैं। तो क्या होता है, एम्प्टी स्टीम ना वो फ्रेश फीड को काफ़ी स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में ब्रेक कर देता है नोजल्स के थ्रू। नोजल में इतना हाई वेलोसिटी से पास होता है ना कि वो एकदम स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में तोड़ देता है। ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं कि जब स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में फ्रेश फीड टूट जाता है तो वो काफ़ी आसानी से कैटलिस्ट के पोर में घुस सकता है एक, और दूसरा उसका सरफेस एरिया बढ़ जाने से वो काफ़ी ईजिली कैटलिस्ट के कॉन्टेक्ट में वेपराइज हो सकता है। तो राइजर में जो रिएक्शन होता है ना वो वेपर फेज में होता है। क्यों वेपर फेज में होना ज़रूरी है? अगर आपने FCC catalyst देखा होगा तो कैटलिस्ट जो है ना सैंड पार्टिकल्स जैसे होता है, और अगर उसमें लिक्विड पास करा दोगे ना तो लिक्विड पास कराने से वो मड जैसा बन जाएगा, वो फ्लो ही नहीं करेगा, ठीक है ना। न्यूमेटिक कन्वेइंग टाइप का जो चाहिए वो आपका नहीं हो पाता है। तो न्यूमेटिक कन्वेइंग नहीं हो पाएगा अगर आपका वेपराइज नहीं हो पाएगा, तो इसलिए स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में होना जरूरी है। और ये स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट में हुआ, और इधर क्या होता है, रीजनरेटर से जो कैटलिस्ट जो आता है वो हाई टेम्परेचर पे आता है, और हाई टेम्परेचर पे आता है, और वो हाई टेम्परेचर वाला कैटलिस्ट जब इस स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट के फिर से कॉन्टैक्ट में आता है तो फिर तुरंत वेपराइज हो जाता है, ठीक है। और वेपराइज होता है तो वो वेपर जो है ना वो कैटलिस्ट को ऊपर लेके जाता है, न्यूमेटिक कन्वेइंग, ठीक है, उस रिजिम में रहता है राइजर, और कैटलिस्ट को ऊपर ले जाता है। तो इस राइजर में कैटलिस्ट और समझो रिएक्टेंट जो है वो ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, और इस मूवमेंट के दौरान ही रिएक्शन होता है, और रिएक्शन होता है तो प्रोडक्ट वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, और इस पूरे रिएक्शंस में कोक बन जाता है, मतलब कैटलिस्ट के जो ये एक्टिव साइट्स होते हैं उस पर कोक डिपॉजिट हो जाता है। FCC में किस तरह के रिएक्शन होते हैं और कैटलिस्ट क्या होता है, क्या मैकेनिज्म होता है, इसके बारे में एक detail में वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कैटलिस्ट क्या है। जियोलाइट कैटलिस्ट होता है बेसिकली, उसके उसके डिफरेंट कंपोनेंट्स क्या हैं और कौन सा कंपोनेंट कौन सा रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, तो उसको यहाँ पे नहीं डिस्कस करते हैं। तो वहाँ पे प्रोडक्ट वेपर में कन्वर्ट हो गया, तो ये जो है ना ये पूरा का पूरा राइजर है। अब इसमें जो ये नोजल्स है ना फ्रेश फीड का, वो नोजल राइजर, जैसे मान लो राइजर क्या है कि एक खड़ा हुआ पाइप समझो, उसमें तो अंदर कुछ है ही नहीं, कैटल अंदर आप समझो कुछ है ही नहीं, मतलब फिक्स बेड जैसे रिएक्टर होता है कैटलिस्ट भरा हुआ ऐसे नहीं, उसमें अंदर कुछ नहीं है और उसमें कैटलिस्ट का जस्ट मूवमेंट होगा, तो कंटिन्यूसली कैटलिस्ट मूवमेंट में है, नीचे से ऊपर की तरफ फ्लूडाइज बेड है। तो उस जो राइजर है उसमें अगर एक पूरा राइजर है ना तो उसमें नोजल एक ही साइड से नहीं देते हैं, चारों तरफ से सिमेट्रिक देते हैं। तो चार नोजल हो सकते हैं, हो सकता है चार की जगह बहुत बड़ा राइजर है तो आठ नोजल हो, दस नोजल, ऐसे बहुत सारे नोजल्स होते हैं। और इस तरह से सिमेट्रिकली रहते हैं कि हर साइड से फीड घुसे और वो कैटलिस्ट के साथ मूव करे ऊपर और वेपराइज हो जाए। तो ये तो फ्रेश फीड। इसके अलावा कुछ एच भी बनता है मेन फ्रैक्शनेटर कॉलम से, उसको रिसाइकिल कर लेते हैं, वहाँ पे भी एमपी स्टीम दे देते हैं। स्लरी का कुछ पार्ट रिसाइकिल करते हैं, उसको भी वहाँ पे भी एमपी स्टीम दे देते हैं। तो यहाँ से देखना स्लरी है और ये इधर से एमपी स्टीम है, ठीक है। तो इस तरह से ये सारा जो है राइजर में घुसाते हैं। और इसके अलावा एक नीचे वीबी नेफ्था भी का भी नोजल होता है, बहुत सारे विस्प ब्रेकर यूनिट या मतलब ये सब यूनिट से कुछ नेफ्था प्रोडक्ट बनता है, उसको भी हम लोग इधर राइजर में दे देते हैं, क्योंकि वो नीचे वाला पार्ट में ना एक तरह से फ्लूडाइजेशन में मदद करता है। आप समझे ना, इधर से जो ये जो, जो कैटलिस्ट आ रहा है वो तो यहाँ पे तो फ्रेश फीड मिल रहा है ना, नीचे अगर वीबी नेफ्था दे दिया तो वो भी पूरा फ्लूडाइज करने में मदद कर देता है। अब यहाँ से आपका ये पूरा जो है ना राइजर, ये बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ा, मतलब पच्चीस तीस मीटर होगा, ठीक है। लेकिन जो इतना हाई वेलोसिटी से मूव करता है ना, क्योंकि फ्लूडाइज करके रखना है ना, कि दो सेकंड में पूरा पार हो जाता है ये, और दो सेकंड में ही सारा रिएक्शन हो जाता है। और रिएक्शन होकर के ये जो राइजर है ना, उसमें सारे जो प्रोडक्ट का मिक्सचर बन गया, प्रोडक्ट वेपर बन गया। रिएक्शन जो होते हैं ना वो एंडोथर्मिक रिएक्शन होते हैं, इसलिए जो नीचे जो कैटलिस्ट जो आता है ना काफ़ी हाई टेम्परेचर का आता है, लेकिन ऊपर ऊपर जाते जाते टेम्परेचर गिर जाता है। जैसे मान लो कि यहाँ से कैटलिस्ट जो जा रहा है उसका टेम्परेचर सात सौ या सात सौ बीस डिग्री सेल्सियस है, तो ऊपर जाते जाते यहाँ पे जहाँ राइजर ख़त्म हो रहा है वहाँ पे उसको हम लोग टेम्परेचर पाँच सौ दस, पाँच सौ पंद्रह ऐसे हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका राइजर हो गया। अब क्या है ना कि ये जो पूरा हिस्सा है ना जिसको हम लोग रिएक्टर बोलते हैं, उसका मेन पर्पस ये है कि कैटलिस्ट को प्रोडक्ट वेपर के साथ सेपरेट कर दो। क्यों? दो पर्पस। एक पर्पस तो ये है कि कैटलिस्ट पे कोक बैठ गया है, उस कोक को हमको रीजनरेट करना है, नहीं तो कैटलिस्ट बेकार है, डीएक्टिवेट हो गया है। और दूसरा, प्रोडक्ट वेपर को हमको बाहर निकालना है, क्योंकि प्रोडक्ट वेपर हमारा रिक्वायर्ड चीज़ है, हम उसी के लिए तो ये सारा नौटंकी कर रहे हैं। तो अब यहाँ से जो कैटलिस्ट को सेपरेट करने के लिए ना, इसमें ये कैटलिस्ट सेपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ज़रा सा देरी हुई तो जो आपका वांटेड प्रोडक्ट है ना फर्दर अनवांटेड प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे मान लो एलपीजी है, वो एलपीजी फर्दर क्रैक करके फ्यूल गैस बना लेगा। फ्यूल गैस तो आपका मेन प्रोडक्ट नहीं है ना, एलपीजी है मेन प्रोडक्ट। तो इस इधर जितना जल्दी अच्छे से सेपरेशन हो जाए वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक बात तो ये। दूसरा बात है कि अगर आपका सेपरेशन बढ़िया नहीं हुआ तो क्या होगा, कैटलिस्ट के साथ साथ हाइड्रोकार्बन वेपर इधर भी आ जाएगा। हाइड्रोकार्बन वेपर इधर आ जाएगा तो क्या होगा, आपका एक तो प्रोडक्ट लॉस हो गया, दूसरा है कि हाइड्रोकार्बन वेपर आके यहाँ प्रेफरेंशियली हाइड्रोकार्बन वेपर बहुत आसानी से जलेगा, क्योंकि वो तो एक तरह से आप समझो कि पे, पेट्रोल या एलपीजी ही आपने दे दिया डायरेक्टली। तो उसके बारे में भी फर्दर आते हैं। तो सेपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए जो राइजर होता है ना, राइजर जहाँ पे एंड होता है वहाँ पे एक राइजर टर्मिनेशन डिवाइस होता है, जिसको हम लोग राइजर टर्मिनेशन डिवाइस भी बोलते हैं। अब ये राइजर टर्मिनेशन डिवाइस जो है ना, वो उसका मेन पर्पस ये है कि क्विकली कैटलिस्ट को प्रोडक्ट वेपर के साथ सेपरेट कर दो। तो क्या होता है, जैसे अब यहाँ पे तो डायग्राम में आप समझ नहीं पाओगे, मैं विजुलाइज कराने की कोशिश करता हूँ, शायद आपको हो जाए। अलग अलग तरह के राइजर टर्मिनेशन डिवाइस होते हैं, अलग अलग यूनिट्स में, अलग अलग डिजाइनर्स हैं, तो अलग अलग टाइप के होते हैं। मैं एक टाइप के बारे में बात करता हूँ। उसमें राइजर जो है ना, जहाँ पे जाता है वहाँ पे अंत में समझो कि ऊपर एक छत्ता जैसा है, तो छत्ता जैसा है तो क्या होगा कि जो भी कैटलिस्ट जाएगा ना, जैसे उस पर नीचे से जा रहा था, जैसे उस पर टकराएगा तो कैटलिस्ट तो चला जाएगा नीचे, समझना, ये कैटलिस्ट जो है नीचे चला गया। और फिर वो जो नीचे वाला जो लाइन है ना, वहाँ से दो लाइन निकाल करके, एक इस साइड और एक इस साइड निकाल के ऊपर जो गैस है उसको गैस के लिए ऊपर जाने के लिए एक लाइन बना दिए रहते हैं। तो समझना, यहाँ पे जो है कैटलिस्ट आया, कैटलिस्ट आके टकरा के तो नीचे चला गया, ठीक है। और इसी ये जो नीचे जो जा रहा है ना, इसी में आगे, मतलब ये थ्री डी टाइप का है, समझो नीचे जा रहा है, उसमें फिर एक ऐसा पाइप निकाला और उसमें आप वेपर जाना जाने के लिए ऊपर से एक और पाइप बना दिया। तो जो भी आप समझो ये टकरा के गया ना, वेपर जो है ऊपर चला जाएगा, वेपर मतलब प्रोडक्ट वेपर्स तो ऊपर चला गया, ठीक है। तो एक तो यहाँ पे सेपरेशन हो गया, जो भी कैटलिस्ट है वो नीचे चला गया। अब ऑब्वियसली ये तो सेपरेशन हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट होगा नहीं, इसका मतलब वेपर के साथ साथ कुछ कैटलिस्ट भी उठ के चला जाएगा एक, और कैटलिस्ट के साथ साथ कुछ प्रोडक्ट वेपर भी नीचे आ जाएगा दो। तो ये जो वेपर के साथ साथ कुछ कैटलिस्ट जो आ गया ना, इसलिए ये जो आता है ना, ये अल्टीमेटली जहाँ पे खुलता है ना वहाँ पे एक साइक्लोन होता है, वहाँ साइक्लोन में घुस जाता है। अब साइक्लोन कैसा होता है वो समझना। साइक्लोन इस तरह से होता है, कुछ नहीं है, एक स्टैटिक डिवाइस है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है। वो इस तरह से उसका इनलेट होता है ना, जो कि कैटलिस्ट पार्टिकल जो है ना घुसता है, तो वो एक तरह से यहाँ पे थ्री डी मॉडल तो यहाँ पे नहीं दिखा सकते, तो उसमें आपका जो जो वेपर है ना वो इस तरह से घुसेगा ना कि उसमें एक टेंजेंशियल इनलेट है, वो इस तरह से इनलेट होगा कि उसमें एक सर्कुलर मोशन आ जाएगा उसका। और जैसे जैसे सर्कुलर मोशन आएगा तो क्या होगा, जो कैटलिस्ट पार्टिकल है उस तो वाल पे इकट्ठा होता जाएगा ड्यू टू सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और कैटलिस्ट पार्टिकल अल्टीमेटली नीचे गिर जाएगा। तो ये देखो, ये कैटलिस्ट पार्टिकल एक डिप लेग होता है, जहाँ इसको डिप लेग बोलते हैं, डिप लेग से कैटलिस्ट पार्टिकल तो नीचे आ गया, और जो गैस है वो अल्टीमेटली ऐसे मूवमेंट करते करते सेंटर में आएगा, और सेंटर में आकर के सेंटर से अल्टीमेटली वो ऊपर की तरफ चला जाता है। ऑब्वियसली यहाँ से गैस ना पार हो, एक कैटलिस्ट ही, इसके लिए एक ट्रिकल वाल्व भी होता है। मैं इस डिप लेग को थोड़ा ये करता हूँ, तो इसमें इस तरह से वाल्व रहते हैं, इस तरह से वाल्व रहते हैं तो यहाँ पे कैटलिस्ट का लेवल मेंटेन होता है और वो उसके वेट से ये ट्रिकल वाल्व खुलता है। तो ऑब्वियसली इधर एक कैटलिस्ट का लेवल है तो गैस जो है वो नीचे नहीं आ पाएगा, समझे ना। जैसे एक लिक्विड सीलिंग हो गया, वो इस तरह से इस तरह से इसमें एक लेवल मेंटेन होता है कि कैटलिस्ट जो है वो सिर्फ कैटलिस्ट नीचे आ पाएगा। आप समझिए ना, जैसे कोई पाइप है उसमें अगर लिक्विड भरा हुआ है और ऊपर गैस है तो पहले क्या आएगा, वाटर ही आएगा ना, गैस तो आ नहीं सकता। वाटर अगर एकदम वाटर के लेवल ख़त्म हो जाए तब गैस भी आ सकता है। तो हाँ वैसे ही होगा, स्टार्टअप के टाइम में कुछ भी लेवल नहीं भरा रहता है तो उस टाइम पे थोड़ा बहुत गैस भी रिसर्कुलेट करता है, बट एक टाइम में यहाँ पे लेवल मेंटेन हो जाता है, और जैसे लेवल आ जाता है फिर जो गैस अल्टीमेटली ऊपर चला जाता है और ऊपर से ये प्रोडक्ट वेपर में चला जाता है। अब इस प्रोडक्ट वेपर का सेपरेशन एक अलग स्टोरी है, उसके बारे में बात करेंगे।
कैटलिस्ट के बारे में बात करते हैं। जो कैटलिस्ट नीचे की तरफ आ रहा है, अब वो जो कैटलिस्ट नीचे की तरफ जो आ रहा है ना, और यहाँ पे जो डायरेक्टली जो रैम्स हॉर्न, इस ये जो अरेंजमेंट है जिसको राइजर टर्मिनेशन डिवाइस है, वो बहुत तरह के होते हैं। मैंने जो बात किया उसको रैम्स हॉर्न के बोलते हैं, वो स्पेशल टाइप का राइजर टर्मिनेशन डिवाइस। वहाँ से जो नीचे आया ना, पहले तो वहाँ पे जैसे कैटलिस्ट जो नीचे आता है उसका एक प्री स्ट्रिपिंग स्टीम लगा दिए रहते हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत भी जो वेपर आया वो स्ट्रिपिंग स्टीम से लग के वो वेपर जो है ना ऊपर की तरफ चला जाए, यहाँ से लग के इधर से ऊपर की तरफ चला जाएगा, ये ऊपर जाके अल्टीमेटली साइक्लोन में घुसना है। तो एक तो ये प्री स्ट्रिपिंग स्टीम लगा दिया। फिर उसके बाद जो कैटलिस्ट आया ना, वो जो है ना रिएक्टर के अंदर ही एक स्ट्रिपर कॉलम रहता है, स्ट्रिपर वाला जोन। ये देखिए ये स्ट्रिपर है, यहाँ पे इसके ट्रेज है, स्ट्रिपर के ट्रेज है, तो ये स्ट्रिपर है। अब ये स्ट्रिपर लगा दिया, स्ट्रिपर लगा करके क्या करेंगे हम यहाँ पे स्टीम दे देंगे। जैसे यहाँ पे देखिए मेन स्ट्रिपिंग स्टीम लिखा हूँ, मेन स्ट्रिपिंग स्टीम दे दिया। अब मेन स्ट्रिपिंग स्टीम का पर्पस क्या होगा कि जो भी कैटलिस्ट है जो अपने साथ प्रोडक्ट वेपर को कैरी किया था वो कैसे कैरी कर सकते हैं। एक तो कैटलिस्ट, दो कैटलिस्ट के बीच का जो बीच के बीच का जो स्पेस है जिसको पोरोसिटी बोल रहे हैं, उसके बीच का उसमें फंसा हो सकता है गैस। तो मतलब यहाँ पे जैसे आप ऐसे समझो ना, दो कैटलिस्ट है, दो कैटलिस्ट के बीच में हाइड्रोकार्बन वेपर इंट्रेन होके आ गया रह, हो सकता है, एक तो ये, और दूसरा ये भी हो सकता है कि कैटलिस्ट के पोर्स के अंदर ही हाइड्रोकार्बन वेपर घुस गया है जो कि एब्जॉर्ब है। तो स्ट्रिपिंग सेक्शन से, स्ट्रिपर से तो स्टीम दे करके वो जो दो कैटलिस्ट माने कैटलिस्ट पार्टिकल के बीच में जो इंट्रेंड हाइड्रोकार्बन है उसको तो स्ट्रिप आउट करते ही है, बट कैटलिस्ट के पोर में जो फंस चला गया है हाइड्रोकार्बन वो तो स्ट्रिपिंग से नहीं निकलेगा, बट ड्यूरिंग रिएक्शन जो और फर्दर ये जो रेजिडेंस टाइम मिलता है ना, तो इसमें फर्दर थोड़ा रिएक्शन और होके वो कैटलिस्ट के पोर का अंदर भी अगर रिएक्शन हो गया और वो लाइटर बन गया तो वो वो भी बाहर निकल जाएगा, तो ये थोड़ा बाहर निकल जाता है। स्ट्रिपर का फंक्शन सही होना ज़रूरी है, अदरवाइज हाइड्रोकार्बन वेपर इधर आएगा, हाइड्रोकार्बन वेपर इधर आएगा जनरेटर में, तो वो क्या होगा, high reaction, high temperature produce करेगा। और हाई टेम्परेचर अगर प्रोड्यूस करेगा तो एक लिमिटेशन होता है रीजनरेटर का टेम्परेचर का, उससे ज़्यादा टेम्परेचर होने पर कैटलिस्ट डीएक्टिवेट हो जाता है। तो कैटलिस्ट डीएक्टिवेट हो जाएगा कैसे, उसका एक मैकेनिज्म है जिसके बारे में मैंने FCC कैटलिस्ट वाला वीडियो में बताया भी था। तो हाई टेम्परेचर में कैटलिस्ट डीएक्टिवेट हो जाता है, उसका डी एलिमिनेशन हो जाता है, उसमें के एल्यूमिनियम वाले जो एलिमेंट्स हैं वो निकल जाते हैं, तो उसके बारे में अभी डिटेल में नहीं बात करते हैं। तो हाई टेम्परेचर हो जाएगा अगर हाइड्रोकार्बन इधर आएगा, क्योंकि हाइड्रोकार्बन जब बर्न होता है ना तो उसका हीट ऑफ रिएक्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो हाई टेम्परेचर होगा, तब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको थ्रूपुट कम करके रखना पड़ेगा, क्योंकि जितना कम थ्रूपुट होगा उतना कम कोक बनेगा, उतना कम आपका टेम्परेचर होगा। तो आपको अल्टीमेटली कोक घटाने का तरीका यही करना पड़ेगा कि थ्रूपुट घटाओ, यानी फीड ही घटा दो, तो आपका लॉस है। दूसरा एक प्रोडक्ट लॉस तो है ही, तो एक तरह से आपका प्रोडक्ट लॉस हो गया और आपका फीड घट गया और आपका मेटलर्जी का भी प्रॉब्लम आ गया, ठीक है।
और एक और चीज़ है, कैटलिस्ट का एक्टिविटी का भी लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए स्ट्रिपर का अच्छे से काम करना ज़रूरी है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए कि ये आपका रीजनरेटर है, रीजनरेटर है इसका मतलब यहाँ पे एयर दे रहे हैं और एयर दे करके हमको कैटलिस्ट में जो कोक डिपॉजिट हुआ है उसको बर्न करना है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात समझिए, यहाँ पे आप एयर दे रहे हैं और ये स्ट्रिपर है, स्ट्रिपर से आप ये जो लाइन है जिसको कनेक्ट कर रहे हैं इसको हम लोग स्टैंड पाइप भी बोलते हैं, क्योंकि ये पाइप एकदम सीधी खड़ी रहती है इस तरह से, उसका ज़रूरत क्या है उसके बारे में बात करेंगे, बट स्टैंड पाइप, तो इसको स्पेंट कैटलिस्ट स्टैंड पाइप बोलेंगे। ये स्पेंट कैटलिस्ट स्टैंड पाइप है। और ये जो वाल्व है ना इसको स्पेंट कैटलिस्ट स्लाइड वाल्व बोलते हैं। मतलब यहाँ से कैटलिस्ट का जो है ना फ्लो कंट्रोल करने के लिए एक वाल्व होता है जिसको स्पेंट कैटलिस्ट स्लाइड वाल्व बोलते हैं। देखिए वाल्व बहुत तरह के हो सकते हैं, जैसे ग्लोब वाल्व हो सकता है, ग्रेट वाल्व हो सकता है, उस तरह एक स्लाइड वाल्व भी एक वाल्व है। उसमें कुछ नहीं, पाइप जो होता है ना, पाइप में एक प्लेट जैसा घुसता है, तो जैसे आप स्लाइड वाल्व बंद करोगे ना तो पूरा प्लेट अंदर चला गया, मूवमेंट बंद हो गया, और आपका प्लेट पूरा पूरा एक मतलब ऐसा प्लेट है अंदर चला गया, मूवमेंट बंद, पीछे किए खुल गया रास्ता और फ्लो होने लगा। तो ये जो है ना स्लाइड वाल्व, अब ये slide valve generally hydraulic circuit से ऑपरेट कराते हैं, mostly control valve pneumatic circuit से ऑपरेट कराते हैं, माने एयर का प्रेशर कम ज़्यादा करके वाल्व को खोलते बंद करते हैं। यहाँ पे एक इसका एक इंडिविजुअल अलग से सिस्टम होता है, यहाँ पे ऑयल के प्रेशर की मदद से हम लोग इस वाल्व को कम ओपन क्लोज करते हैं, क्योंकि ये बहुत क्रिटिकल है। क्रिटिकल क्यों है इसको समझिए, क्रिटिकल इसलिए है, आप समझिए ना, इधर तो आपका एयर है यानी एयर जा रहा है, और इधर आपका हाइड्रोकार्बन है, और एयर और हाइड्रोकार्बन हाई टेम्परेचर में अगर हुआ तो एक्सप्लोसिव मिक्सचर बनेगा, कांड हो जाएगा। तो और यहाँ पे ये जो वाल्व है ना, ये वाल्व के थ्रू फ्लो भी कराना है, तो फ्लो इस तरह से होना चाहिए कि कैटलिस्ट का फ्लो इधर से इधर हो, ऐसा नहीं कि एयर का फ्लो इधर चला जाए। तो कैटलिस्ट का फ्लो इधर से उधर हो, उसके लिए यहाँ पे एक लेवल मेंटेन होना जरूरी है, क्योंकि अगर लेवल नहीं रहेगा तब तो हाइड्रोकार्बन वेपर नीचे आ जाएगा। मैं बोला ना लिक्विड का एक सीलिंग होना चाहिए। तो आपका ये जो फ्लूडाइज बेड है ना लिक्विड की तरह ही बिहेव कर रहा है। तो जैसे मान लो यहाँ पे यहाँ से लिक्विड ले रहे हैं ना, तो इस तरह से होना चाहिए कि लिक्विड का एक लेवल मेंटेन होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो स्पेंट कैटलिस्ट स्लाइड वाल्व है ना, ये स्ट्रिपर के लेवल से कंट्रोल होता है। लेवल इस तरह से रहता है कि spent catalyst slide valve level को देखते बढ़ गया तो खोला, लेवल घट गया तो बंद किया। एक दूसरा दूसरा पॉइंट ये है कि ये स्पेंट कैटलिस्ट स्लाइड वाल्व के अक्रॉस जो डीपी है ना, मतलब यहाँ का प्रेशर P1 और यहाँ का प्रेशर P2, ये P1 minus P2 जिसको delta P across spent catalyst slide valve जो बोल रहा हूँ, ये जो है ना ये बहुत क्रिटिकल है, क्योंकि अगर डेल्टा पी अगर निगेटिव हुआ, यहाँ का प्रेशर बढ़ गया, यहाँ का प्रेशर घट गया ना, तो एयर का मूवमेंट इधर से बैक हो सकता है, ठीक है। ऑब्वियसली यहाँ का प्रेशर मेंटेन होगा तब जब अगर इधर लेवल हो तो यहाँ पे प्रेशर थोड़ा ज़्यादा ही होगा, तो इसलिए लेवल से ही यहाँ पे प्रेशर आएगा और रिएक्टर का प्रेशर से भी यहाँ का प्रेशर आएगा। तो ऑब्वियसली और भी बहुत सारे तरीके से हम लोग इसको कंट्रोल करते हैं, उतना डिटेल में नहीं जाते हैं, बट यहाँ और यहाँ का जो डीपी है ना वो बहुत क्रिटिकल है।
क्योंकि अगर ये डीपी, अगर आपका डीपी घट रहा है ना, तो घटेगा तो क्या होगा कि एयर के जाने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है। तो इसलिए ये स्लाइड वाली इस तरह से काम करता है कि जब तक लेवल ठीक है और डीपी ठीक है तब तक ये लेवल को देखते हुए खुलता बंद होता है, और जैसे देख रहा है डीपी घट रहा है ना तो लेवल बाहर में जाए, डीपी को देखते हुए कि डीपी हमको हेल्दी रखना है, तो डीपी मान लो कि लेवल जो है कम ज़्यादा नहीं भी हो बट डीपी बहुत कम हो रहा है, तो उस केस में क्या करेगा, ये स्लाइड वाला ऑटोमेटिकली बंद करने लगेगा, लेवल बाहर में जाए। तो इस तरह के जो कंट्रोलिंग एक्शन होते हैं ना उसको ओवरराइड कंट्रोल बोलते हैं। ओवरराइड मतलब पहले तो लेवल कंट्रोलर का इस पे, इस वाल पे कंट्रोल कर रहा था, लेकिन जैसे ही डीपी एक लिमिट से कम हुआ तो डीपी उसके ऊपर ओवरराइड कर गया और डीपी के को कंट्रोल करने के लिए वाल्व का काम करने लगा, ठीक है। तो इस तरह से ये स्पेंट कैटलिस्ट स्लाइड वाल से कैटलिस्ट यहाँ पे आया। अब यहाँ पे कैटलिस्ट जो आ रहा है ना वो रीजनरेटर है, बड़ा सा बड़ा सा बहुत बड़ा डायमीटर होता है। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैटलिस्ट जो है ना वो पूरे डायमीटर में अच्छे से डिस्पर्स हो, नहीं तो एक ही साइड मान लीजिए कैटलिस्ट आके डिपॉजिट हो गया, ठीक है, तो कैटलिस्ट एक ही साइड अगर आके डिपॉजिट हो जाएगा तो क्या होगा, कैटलिस्ट आके एक ही साइड मान लीजिए डिपॉजिट हो गया, तो यहाँ पे कैटलिस्ट ज़्यादा हो गया, इधर कैटलिस्ट कम हो गया। अब आप हवा दोगे तो इधर जब हवा दोगे ना तो यहाँ पे जो भी एयर जाएगा तो पूरा का पूरा कंज्यूम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कैटलिस्ट ज़्यादा है, और इधर जो भी एयर जाएगा वो पूरा का पूरा ऊपर चला जाएगा। अब ये ऊपर गया इधर, और इधर आपका एयर कम पड़ गया तो क्या होगा, ऊपर से जब यहाँ प्रोडक्ट वेपर जाएगा तो उसमें सीओ बहुत रह जाएगा या अनकन्वर्टेड कैटलिस्ट भी रह जाएगा, और वो सीओ ऊपर जाके इधर के एयर से रिएक्ट करके ऊपर जाके रिएक्शन करेगा CO plus half O two. तो ये जो रिएक्शन होगा ना सी ओ टू बनेगा, तो यहाँ पे बहुत हाई टेम्परेचर जनरेट होगा, और ये हाई टेम्परेचर जनरेट होगा ना तो इस तरह के जो बर्निंग होता है ना इसको आफ्टर बर्निंग बोलते हैं। मतलब जहाँ पे रिएक्शन होना चाहिए वहाँ ना होकर बाद में जहाँ पे बर्निंग हो रहा है, तो ये आफ्टर बर्निंग बहुत प्रॉब्लम करता है, क्योंकि वो बहुत हाई टेम्परेचर क्रिएट करता है। जहाँ पे टेम्परेचर उस तरह से डिजाइन नहीं रहता वहाँ पर जाके हाई टेम्परेचर क्रिएट करता है, क्योंकि यहाँ पे कैटलिस्ट बहुत है ना, तो जो भी एनर्जी रिलीज होता है रिएक्शन से वो उसके लिए बहुत सारा कैटलिस्ट जो है ना वो हीट टेक करता है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा टेम्परेचर सूट नहीं करता है। लेकिन ऊपर जाके रिएक्शन होगा तो ऊपर तो बहुत कैटलिस्ट है नहीं, जो भी हीट से एनर्जी निकला माने रिएक्शन से एनर्जी जो निकला उसको टेक ओवर करने के लिए कोई बहुत कम कैटलिस्ट है, तो वहाँ टेम्परेचर बहुत सूट हो जाता है, इसका एक रिक्वायरमेंट मेटलर्जी रिक्वायरमेंट पूरा नहीं हो पाता है। तो आफ्टर बर्निंग नहीं हो, इसके लिए दो इंपॉर्टेंट चीज़ है। एयर का डिस्ट्रीब्यूशन सही होना चाहिए। तो एयर का डिस्ट्रीब्यूशन सही होने के लिए एयर का एक रिंग होता है, कुछ नहीं, एयर जो है वो इस तरह से जो भी एंट्री होता है ना वो पूरा एक बड़ा सा रिंग होता है और रिंग में छोटा छोटा छेद होता है, तो इस तरह से पूरा डायमीटर में एयर फैल गया। कैटलिस्ट जो है ना वो जाता है वो बाथ टब में होता है, वो इस तरह से होता है कि कैटलिस्ट इस तरह से है कि पूरा पूरा डायमीटर में जाए। तो ये जो सेपरेटर कैटलिस्ट डिस्ट्रीब्यूटर, इसको बाथ टब बोलते हैं, बाथ टब जैसा दिखता है। यहाँ पे जो एयर है उसको एक तो बड़ा सा रिंग लगा दिया, फिर एक छोटा सा भी रिंग लगा दिया ताकि अंदर के भी पूरा माने पूरा एरिया को कवर करने के लिए ये हो गया। अब यहाँ से रिएक्शन होना चालू हुआ, रिएक्शन होने से अब यहाँ पे जो रीजनरेटर होता है ना वो बहुत तरह के हो सकते हैं। रीजनरेटर ना कई तरह के हो सकते हैं।
एक तो ये हो सकता है पार्शियल कंबसन मोड में चलता हो या फुल कंबसन मोड में चलता हो, दो तरह के रीजनरेटर हो गया। फुल कंबसन मोड में चलता है, और ऐसा भी हो सकता है कि रीजनरेशन ही टू स्टेज में हो रहा है, यानी जैसे ये जो डायग्राम दिखाया गया ना, ये दो रीजनरेटर, ये आर जी वन है रीजनरेटर वन और ये है R G two, two stage में रीजनरेशन हो रहा है। तो दो तरह से रीजनरेशन हो सकता है। अब इस दोनों का प्लस माइनस समझते हैं, बट इसके पहले ये जो रीजनरेशन है ना कोक का, उसका थोड़ा हीट ऑफ रिएक्शन देखना ही पड़ेगा। तो देखिए C plus half O two अगर बनता है तो सी ओ बनता है। इसका हीट ऑफ रिएक्शन जो होता है वो कितना होता है, इसका जो हीट ऑफ रिएक्शन होता है वो बाईस सौ किलो कैलोरी पर केजी है, तो बाईस सौ किलो कैलोरी पर केजी। अच्छा, C O plus half O two बनाओगे तो सी ओ टू बनेगा, और इसका हीट ऑफ रिएक्शन कितना होगा, इसका हीट ऑफ रिएक्शन होता है छप्पन सौ। देख रहे हो, सी ओ सी ओ टू में कन्वर्ट हो रहा है तो बहुत ज़्यादा हीट ऑफ रिएक्शन है, ठीक है। अच्छा, C plus O two directly C O two में कन्वर्ट हो रहा है तो उसका हीट ऑफ रिएक्शन कितना है, अठहत्तर सौ। तो अठहत्तर सौ है ना, सेवन एट टू जीरो इतना किलो कैलोरी पर के जी है। ये आपका हीट ऑफ रिएक्शन है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर कोक जो है ना सिर्फ सीओ में कन्वर्ट हो रहा है, यानी पार्शियली कंबसन हो रहा है, तो हीट बहुत कम निकलेगा, ठीक है। हीट बहुत कम निकलेगा तो कैटलिस्ट का जो टेम्परेचर है ना बहुत कम सूट होगा, तो बहुत कम सूट होगा ना कैटलिस्ट का टेम्परेचर। तो क्या होगा कि जो भी कैटलिस्ट यहाँ से आपको राइजर में भेजना है ना वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भेजना पड़ेगा, तभी तो इस रिएक्शन को करने के लिए जो हीट रिक्वायरमेंट पूरा हो पाएगा। तो ये जो कैटलिस्ट सर्कुलेशन रेट बढ़ाना पड़ेगा ना, तो उसको हम लोग basically catalyst by oil ratio से देखते हैं कि फीड कितना है और उसका सर्कुलेशन कितना है। तो basically cat by oil ratio बहुत बढ़ाना पड़ेगा। तो कैटलिस्ट बाय सर्कुलेशन रेट जब अगर आप बहुत बढ़ाते हो, बढ़ाना से कैटलिस्ट सर्कुलेशन रेट बढ़ने से रिएक्शन फेवर होता है, क्योंकि ज़्यादा कैटलिस्ट ज़्यादा फेवरेबल रिएक्शन। तो ये तो उस हिसाब से एक फ़ायदा नज़र आ रहा है, ठीक है। नुकसान क्या है कि आपने सफिशिएंट ऑक्सीजन दिया ही नहीं, नहीं तो सफिशिएंट ऑक्सीजन देने से सी ओ टू बनता है, सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं देने से कुछ कोक हो सकता है कि अनबर्नट ही रह जाए, तो फुल्ली रिजनरेशन ना हो पाए, ये दूसरा इसमें इशू हो सकता है। दूसरा ये कि आप जो सीओ ही बना रहे हो तो ये फर्दर सीओ को ट्रीट करने के लिए आपको सीओ इंसिनरेटर में ले जाना पड़ेगा, क्योंकि एटमॉस्फेयर में आप सीओ को डायरेक्टली छोड़ नहीं सकते, तो एक आप, आपका रिक्वायरमेंट बढ़ गया, ठीक है। तो ये आपका फायदा, फायदा और नुकसान है। एक और फायदा इसमें यह है कि यहाँ टेम्परेचर रीजनरेटर में बहुत कम रहेगा तो कैटलिस्ट डीएक्टिवेशन जो हाई टेम्परेचर की वजह से होता है वो नहीं होगा। दूसरा ये होता है कि फुल्ली रीजनरेशन, जहाँ पे सी ओ टू में कन्वर्ट करा रहे हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जी जनरेट होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा कैटलिस्ट का, कैटलिस्ट सर्कुलेशन रेट आपका घट जाएगा, लेकिन कैटलिस्ट का एक्टिविटी जो है वो बढ़ेगा क्योंकि पूरा कोक जल जाएगा। तीसरा ये है फ़ायदा है कि यहाँ पे सी ओ टू, सी ओ से सी ओ टू में कन्वर्ट करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और, और इसका ये एक और चीज़ है कि अगर आपका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो रहा है तो कैटलिस्ट और रिएक्टर के बीच में आप एक कूलर भी लगा के आप उस हीट को यूज भी कर सकते हैं। तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरह के डिजाइन्स होते हैं। अभी एक और डिज़ाइन होता है, उसमें क्या होता है कि एक स्टेज में रिजनरेशन हो ही नहीं रहा है, दो स्टेज में रिजनरेशन हो रहा है। तो ऐसे design generally recip fluidized catalytic cracking unit में होता है, क्योंकि फीड में अगर वी आर होगा ना तो वी आर में वेनेडियम भी होता है, और वेनेडियम जो है ना ऑक्सीजन से रिएक्ट करके ऑक्सीजन से रिएक्ट करके वेनेडियम पेंटाऑक्साइड बनाता है। मैं रिएक्शन पूरा नहीं लिख रहा। और वेनेडियम पेंटाऑक्साइड हाई टेम्परेचर पे वाटर के साथ रिएक्ट करके वेनेडिक एसिड बना लेता है, और ये वेनेडिक एसिड ना कैटलिस्ट को डिस्ट्रॉय कर देता है। ठीक है, अब इसका पूरा मैकेनिज्म एक अलग मैकेनिज्म है, उसके बारे में अभी नहीं जा रहा है। तो मतलब क्या हुआ कि अगर आपका फीड में वी आर है तो वेनेडियम होगा, और वेनेडियम जो है ना हाई टेम्परेचर पे वाटर के प्रेजेंस में वेनेडिक एसिड बनाया गया जो कि कैटलिस्ट को डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो फिर इस V R R F C C अगर है तो उसमें कैसे रीजनरेशन कराएं? अगर हम पूरा रीजनरेशन करा रहे हैं, फुल्ली कंबसन करा रहे हैं, टेम्परेचर बहुत बढ़ेगा और ये रिएक्शन होकर कैटलिस्ट खराब हो जाएगा। तो इसलिए वहाँ पे ना दो स्टेज में रीजनरेशन कराते हैं। आर जी वन जहाँ पे हम पूरी तरह से कंबसन नहीं कराते हैं, पूरी तरह से कंबसन नहीं कराएंगे तो क्या होगा कि टेम्परेचर उतना नहीं मिलेगा कि ये रिएक्शन हो पाए, we two O five plus जो ये वाटर का रिएक्शन है ना, जो वेनेडिक एसिड बनता है, ये हाई टेम्परेचर पे ही बनता है, तो हाई टेम्परेचर आपको मिलेगा ही नहीं, तो ये रिएक्शन नहीं हो पाएगा। दूसरा, तो अब ये रिएक्शन होने के लिए आपको वाटर चाहिए और टेम्परेचर चाहिए, तो जो भी हाइड्रोकार्बन जो कैरी ओवर होके आता है ना वो तो प्रीफरेंशियली फर्स्ट स्टेज में ही जल जाएगा, तो वाटर जो भी होगा वो तो फ्लू गैस के साथ यहाँ से निकल जाएगा। ठीक है ना, आप समझ रहे हैं। तो अगर आप दूसरे सेकेंड स्टेज में जाओगे तो वहाँ पे टेम्परेचर आप हाई ले जा सकते हो, बट वहाँ पे वाटर नहीं रहेगा, तो इस तरह से ये रिएक्शन अवॉइड हो जाता है। तो इसलिए two stage regenerator, two stage regenerator रहता है RFCC में, और सिंगल स्टेज रीजनरेटर रहता है FCC में। ठीक है, एनीवे पता नहीं इतना कितना आपको समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो भी कोई बात नहीं, डायरेक्टली हम यहाँ पे अब रीजनरेटर को समझते हैं कैसे है। जो भी कैटलिस्ट आया, एयर दिया, एयर रीजनरेशन हुआ, जैसे यहाँ पे था वैसे यहाँ पे भी है। कैटलिस्ट के साथ जब रिएक्शन होने के बाद क्या होगा, कैटल एयर अपने साथ कुछ कैटलिस्ट पार्टिकल को भी ऊपर लेके जाएगा, तो वो कैटलिस्ट पार्टिकल को सेपरेट होना जरूरी है, क्योंकि कैटलिस्ट को तो हमको राइजर में भेजना है, ऐसा थोड़ी है एयर के साथ ही। एयर यानी एयर तो कन्वर्ट हो गया फ्लू गैस में, यानी फ्लू गैस यानी C O two, C O, SOx, NOx में कन्वर्ट हो गया, और इसके अलावा जो नाइट्रोजन था उसके साथ वो ये सारा ऊपर जाएगा तो कैटलिस्ट के साथ भी उठा के लेके जाएगा, तो वो कैटलिस्ट को सेपरेट करना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए कैटलिस्ट जो है ना वो साइक्लोन सेपरेटर में जाता है। तो देखिए यहाँ पे जो है ना कैटलिस्ट जो ऊपर उठा, आप समझिए कैटलिस्ट जो ऊपर उठा, अल्टीमेटली ये साइक्लोन सेपरेटर में गया, उसका जो कैटलिस्ट जो है नीचे गिर गया। फिर उसके बाद जो वेपर बना यहाँ से, यानी फ्लू गैस, वो अल्टीमेटली एक सेकेंड स्टेज साइक्लोन में जाता है, वहाँ से भी कैटलिस्ट निकल गया और फाइनली फ्लू गैस बाहर निकल जाता है। यानी टू स्टेज साइक्लोन सेपरेटर है, दो ना होके चार, दो दो साइक्लोन और फिर उसका टू टू स्टेज, यानी प्राइमरी साइक्लोन सेकेंडरी साइक्लोन, तो चार साइक्लोन हो गए, फ्लू गैस बन गया। अब मान लो ये RFCC है तो यहाँ पे दो स्टेज में होना है, तो कैटलिस्ट का कंबसन जो है ना से, से सेवेंटी परसेंट तक फर्स्ट स्टेज में हुआ, बाकी का थर्टी परसेंट ऊपर कराना है। तो कैटलिस्ट को यहाँ से ऊपर भेजने के लिए एक लाइन होता है जिसको लिफ्ट लाइन बोलते हैं। तो ये हो गया लिफ्ट लाइन। अब लिफ्ट लाइन में क्या होता है ना कि एक वाल्व होता है, प्लग वाल्व। तो प्लग वाल्व कैसे काम करता है, प्लग वाल्व कैसे काम, मान लीजिए ये लिफ्ट लाइन है तो उसमें प्लग वाल्व होता है, एक वाल्व जैसा है। अब ये वाल्व में ना हम लोग एयर दे देते हैं, वो एयर इधर से निकलेगा। अब ये वाल्व जितना ज़्यादा अंदर जाएगा तो कैटलिस्ट को नीचे से ऊपर जाने के लिए जगह कम हो जाएगा, तो कैटलिस्ट का मूवमेंट नीचे से ऊपर कम होगा। वाल्व को नीचे कर दो, यानी वाल्व जब खुलेगा तो नीचे की तरफ आएगा, तो कैटलिस्ट ऊपर की तरफ मूव करेगा, ये लिफ्ट एयर की मदद से। तो ऊपर की तरफ मूव करेगा। यहाँ पे रिजनरेटर टू में आया, रिजनरेटर टू में भी एयर दे के कंप्लीट बर्निंग करा लो, यहाँ पे वेनेडिक एसिड बढ़ने का चांसेस नहीं है। अब ये इस तरह से कैटलिस्ट का जो है ना पूरा का पूरा आपका मूवमेंट हो गया। अब यहाँ पे भी वही बात है कि फ्लू गैस के साथ कैटलिस्ट उड़ के जाएगा, तो इसके लिए आपको साइक्लोन सेपरेटर्स हैं। जैसे फ्लू गैस यहाँ से गया, प्राइमरी साइक्लोन में गया, कैटलिस्ट नीचे चला आया, फिर इसका आउटलेट जो है सेकेंडरी साइक्लोन में गया, कैटलिस्ट नीचे आ गया और अल्टीमेटली फ्लू गैस बाहर चला गया। अब ये फ्लू गैस और ये फ्लू गैस का क्या होगा, इसके लिए एक अलग सेक्शन हो गया। तो हमारे पास यहाँ से जो राइजर है उसके बाद दो सेक्शन और बन गए, एक तो प्रोडक्ट रिकवरी सेक्शन हो गया और एक फ्लू गैस का ट्रीटमेंट सेक्शन हो गया। तो ये दोनों के बारे में बात बात करेंगे, नेक्स्ट पार्ट में बात करेंगे। अब यहाँ पे जो कैटलिस्ट रीजनरेट हो गया उसमें कोक तो बर्न हो गया, साथ में टेम्परेचर भी बढ़ गया। अब इस हाई टेम्परेचर कैटलिस्ट को हम लोग को यहाँ पे भेजना है राइजर में। तो कैटलिस्ट को भेजने के लिए क्या होता है कि पहले तो हम लोग इसको जो है ना विड्रॉल वेल में भेजते हैं। विड्रॉल वेल क्या होता है कि कैटलिस्ट जहाँ से यहाँ से निकला वो साथ में अपने साथ साथ गैस मतलब फ्लू गैस भी कैरी करके आएगा, तो वो कैरी करके आएगा तो उसको एक टाइम दे दिया और एयर से आप समझना कि स्ट्रिपिंग करके वो फ्लू गैस को ऊपर निकाल दिया, तो कैटलिस्ट में एयर बहुत कम हो जाएगा। फिर उस कैटलिस्ट को हम लोग इधर लेके आते हैं। अब ऑब्वियसली एयर इतना कम ना हो जाए कि ये फ्लूडाइज से फिक्स बेड में चला जाए, तो ये बेसिकली इस जोन में ना मिनिमम फ्लूडाइजेशन जोन में रहता है, इसलिए हर एक थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस में माने एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ एयर देते हैं, जिसको एरिएशन एयर भी बोला जाता है। तो ये हो गया। अब ये फाइनली कैटलिस्ट जो है राइजर में जा रहा है। अब इसका सर्कुलेशन इधर जो फ्लो था वो कंट्रोल करने के लिए रिएक्टर का लेवल से कंट्रोल कर रहे थे। ये जो है ना, इसको हम लोग रीजनरेटेड कैटलिस्ट स्लाइड वाल बोलते हैं, आरसीएसबी। और इसका जो ओपन क्लोज होता है ना, वो रिएक्टर के टेम्परेचर से डिसाइड होता है, यानी ये जो रिएक्टर आउटलेट टेम्परेचर आरओटी से डिसाइड होता है। तो आरओटी जब बढ़ेगा, यानी ज़्यादा यहाँ पे टेम्परेचर हो रहा है, तो ये आरसीएसबी का ओपनिंग कम हो जाएगा। आरओटी जब घटेगा तो आरसीएसबी का ओपनिंग ज़्यादा हो जाएगा। समझ गए? अब तो मतलब ओवरऑल आप समझ गए ना, यहाँ पे एंडोथर्मिक रिएक्शन, यहाँ पे एक्सोथर्मिक रिएक्शन, और ओवरऑल हीट बैलेंस हो रहा है, बाहर से हीट देने का जरूरत नहीं। जो कोक से हीट, जो कोक बर्निंग से जो हीट जनरेट हो रहा है वही एंडोथर्मिक रिएक्शन में कंज्यूम हो जा रहा है। सेम प्रॉब्लम यहाँ पे भी है। यहाँ पे एक कैटलिस्ट का लेवल रहता है, उस लेवल की वजह से जो है ना कैटलिस्ट ही इधर आएगा, फ्लू गैस नहीं आ पाएगा, आ, मतलब फ्लू गैस मतलब एयर इधर नहीं आ पाएगा क्योंकि सीलिंग रहेगा। लेकिन अगर इस, इस आरसीएसबी का डीपी मतलब यहाँ और यहाँ का डीपी निगेटिव हो जाएगा तो इधर से हाइड्रोकार्बन ऊपर जा सकता है। तो हाइड्रोकार्बन अगर ऊपर जा सकता है तो फिर उस केस में फिर वही दिक्कत कि फ्लो रिवर्सल हो जाएगा, यहाँ पे हाइड्रोकार्बन जाएगा एयर के साथ रिएक्ट करके एक्सप्लोसिव मिक्सचर बना लेगा। तो इसका भी डीपी के साथ ओवरराइड कंट्रोल रहता है, जैसे ही डीपी कम हुआ इसको स्लाइड वाल को बंद कर लेंगे। तो ये ओवरऑल आपका प्रोसेस है। थोड़ा फास्ट बोलने की कोशिश किया था, अगर आपने पिछला वीडियो भी देखा और ये वीडियो भी देखेंगे तो मुझे लगता है कि ये शायद वीडियो समझ में आया होगा। अब यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो बोलना चाहिए मुझे कि ये जो राइजर्स होता है ना, वो मोस्टली आजकल के जो राइजर होते हैं वो कोल्ड वाल डिजाइन होता है। कोल्ड वाल डिजाइन मतलब कि राइजर ऐसा होता है ना कि राइजर के ऊपर इंसुलेशन ही नहीं रहता है, क्योंकि कैटलिस्ट का मूवमेंट हो रहा है ना, तो कैटलिस्ट जो है ना वो बहुत इरोजन करता है। तो इसलिए जो भी राइजर रीजनरेटर ना, उसके जो वाल है उसके ऊपर रिफ्रैक्टरी का लेयर रहता है। तो रिफ्रैक्टरी का लेयर होने से वो रिफ्रैक्टरी मेन सेल को, मेन इसको इरोड होने से बचाते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि इधर आउटलेट में ना बहुत टेम्परेचर नहीं होता है, तो ये कोल्ड वाल डिजाइन हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि रिफ्रैक्टरी बहुत कम हो, बहुत पतला हो, और तो उस समय ये हॉट वाल डिजाइन होगा, तो उस समय इस, इसको जन, जनरली अगर कोल्ड वाल डिजाइन है तो सी एस का पाइप रहता है, तो उस समय इसको एलॉय स्टील का पाइप दे देते हैं। मटेरियल स्ट्रेंथ बढ़ा दिया तो रिफ्रैक्टरी का थिकनेस कम हो गया। अब आप बोलोगे मटेरियल स्ट्रेंथ बढ़ाई क्यों रहा है, रिफ्रैक्टरी लगा दो। तो रिफ्रैक्टरी में एक प्रॉब्लम ये होता है कि रिफ्रैक्टरी अगर डैमेज हो गया तो डायरेक्टली इसके कांटेक्ट में आके इधर लीक हो सकता है। तो दोनों का प्लस और माइनस है। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि ये प्रोसेस जो है ना, मैंने समझाने की कोशिश की है, पता नहीं कितना समझ में आया कि नहीं आया है। अगर आप लोगों को नहीं समझ में आया तो आप कमेंट कर सकते हो। फास्ट बोलने की कोशिश किया था ज़रूर, और काफ़ी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश किया, तो शायद नहीं भी समझ में आया हो। अब मैं एक्चुअली क्या है, मैं FCC में बहुत दिनों से काम कर रहा हूँ, तो इसलिए आ, मुझे तो बहुत बेसिक लेवल पे ही समझाया हुआ लग रहा है, पता नहीं कितना समझ में आया। एनीवे, पिछले जो दो तीन वीडियो मैंने ऑरिफिस फ्लोमीटर और ये रिकॉर्ड किया था तो वहाँ पे कंप्लेन आ रही थी कि विजिबिलिटी अच्छा नहीं था, इसलिए मैंने अपना थोड़ा लोकेशन भी चेंज किया है और कैमरा का एंगल भी चेंज किया है। पता नहीं इसमें विजिबिलिटी सही हो रहा है कि नहीं, थोड़ा कमेंट करके बता दीजिएगा कि सही हो रहा है कि नहीं। और नेक्स्ट पार्ट में हम लोग फिर इस फ्लू गैस का क्या करते हैं, इसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और फिर एक और पार्ट में हम लोग बात करेंगे कि प्रोडक्ट वेपर से फर्दर हम लोग L P G, L C N यानी गैसोलीन, एस सी एन और डीजल कैसे सेपरेट करते हैं, तो पूरा एक सीक्वेंस कैसे बनता है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।